नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। साथियों, एपीएस भर्ती पिछले 11 साल से नहीं आई है, यानी अपर निजी सचिव। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग मार्च में एपीएस भर्ती का विज्ञापन जारी करने वाला है। आज के सभी प्रमुख समाचार पत्रों में इससे संबंधित जानकारी दी हुई है। देखिए, मार्च में जारी, मार्च में एपीएस भर्ती का विज्ञापन जारी करने की तैयारी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी मार्च में अपर निजी सचिव एपीएस भर्ती का विज्ञापन जारी करने की तैयारी कर रहा है। शुक्रवार को आयोग में ज्ञापन देने पहुंचे अभ्यर्थियों को यह आश्वासन दिया गया। हालांकि अभ्यर्थियों ने दो दिन पहले ज्ञापन देकर आयोग के अध्यक्ष से मिलने का समय मांगा था, लेकिन समय नहीं मिल सका। आयोग ने एपीएस के पदों पर पिछली भर्ती का विज्ञापन वर्ष 2013 में जारी किया था। इससे पहले 2013 में विज्ञापन जारी हुआ था, लेकिन सेवा नियमावली का उल्लंघन करते हुए विज्ञापन जारी किया गया था, सो आयोग को परीक्षा निरस्त करनी पड़ी। इससे पूर्व 2010 में विज्ञापन के तहत एपीएस के पदों पर भर्ती हुई थी और 2010 के बाद अब 2022 चल रहा है, लगभग 12 साल हो चुके हैं। वहीं आयोग को वर्ष 2016 में एपीएस के तकरीबन 250 पदों का अधियाचन मिला था। वर्ष 2017 एवं 18 के कैलेंडर में भर्ती को शामिल किया गया था, लेकिन विज्ञापन जारी नहीं किया गया। नई भर्ती के इंतजार में तमाम अभ्यर्थी ओवरेज हो गए हैं और मांग कर रहे हैं कि एपीएस की नई भर्ती के विज्ञापन में ओवरेज अभ्यर्थियों को भी शामिल होने का मौका दिया जाए। तो देखिए, एपीएस की नई भर्ती का विज्ञापन मार्च में जारी हो सकता है। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़िए। धन्यवाद दोस्तों।